Principles of Systematics module one two hundred sixteen, class Reptilia. हमने एम्फीबियंस की बात की कि एम्फीबियंस ऐसा ग्रुप है जो कि दोनों लैंड और एक्वेटिक हैबिटेट के अंदर सरवाइव कर सकते हैं। अब जो रेप्टाइल्स हैं ये ऐसे एनिमल्स हैं जो कि खुश्की के ऊपर अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। आल्दो के कुछ स्पीशीज पानी के अंदर भी मौजूद होती हैं, लेकिन इनमें से जो मेजॉरिटी ऑफ एनिमल्स हैं they survive on land. Reptiles are creeping and burrowing cold blooded vertebrates. जिस तरह के एम्फीबियन के बारे में हमने कहा कि वो अपनी बॉडी का टेम्परेचर रेगुलेट नहीं कर सकते जिस तरह से मैमल्स कर सकते हैं, इसी तरीके से रेप्टाइल्स भी अपना बॉडी का जो टेम्परेचर है उसको रेगुलेट करने की सलाहियत नहीं रखते। उसके अलावा they are ectothermic and found mostly in the warmer parts of the world. आमतौर पर जहां पे मौसम कंपैरेटिवली गर्म होता है वहां पे रेप्टाइल्स ज्यादा मौजूद होते हैं। इनकी जो स्किन है वो ड्राई है, रफ है एंड विदाउट ग्लैंड्स। जबकि एम्फीबियन की हमने बात की थी कि जो एम्फीबियन की स्किन है वो मॉइस्ट होती है, वो ड्राई नहीं होती और उसकी स्किन के अंदर ग्लैंड्स मौजूद हैं, जबकि रेप्टाइल्स के अंदर ऐसा नहीं है। उसके अलावा इनके अंदर बेरिंग एपिडर्मल स्केल, इनकी बॉडी के ऊपर स्केल्स मौजूद होते हैं जो ड्राई एनवायरनमेंट के अंदर इनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं। स्नेक्स और लिजर्ड्स ये अपने जो स्केल्स हैं उसको पीरियोडिकली रिमूव करते रहते हैं। उसके अलावा they do not respire by means of gills. जैसा कि हमने एम्फीबियन की बात की कि जो एम्फीबियंस हैं इनके अंदर अर्ली डेवलपमेंटल स्टेजेस के अंदर गिल्स मौजूद होते हैं जो कि रेस्पिरेशन का काम करते हैं, लेकिन रेप्टाइल्स के अंदर ऐसा नहीं है, इनके अंदर गिल्स मौजूद नहीं होते। इनके अंदर respiration always takes place through lungs, यानी इनके अंदर बाकायदा स्ट्रक्चर्स मौजूद हैं जिनको हम लंग्स कहते हैं और इन्हीं के जरिए ये अपना रेस्पिरेशन का प्रोसेस कंप्लीट करती हैं। उसके अलावा स्कल इज मोनोकंडाइलिक, इनके अंदर एक ऑक्सीपिटल कंडाइल मौजूद है। एम्फीबियन के बारे में हमने देखा था कि एम्फीबियन के अंदर दो ऑक्सीपिटल कंडाइल्स मौजूद थे। Except in snakes there are two pairs of pentadactyl limbs each with five digits bearing claws. जबकि जो स्नेक्स हैं उनके अंदर अगर हम देखें तो शुरू में शायद उनके अंदर लिम्स मौजूद थे, लेकिन with the passage of time एवोल्यूशन के नतीजे के अंदर उन्होंने अपने जो लिम्स हैं उनको लॉस कर दिया। उसके बाद अगर इनके हार्ट की बात हम करें तो इनके अंदर फोर चैम्बर्स हैं। एम्फीबियन के अंदर हमने देखा था कि हार्ट के थ्री चैम्बर्स हैं, उनका जो वेंट्रिकल था उसके अंदर पार्टीशन मौजूद नहीं थी। जो रेप्टाइल्स हैं इनका जो हार्ट है उसके अंदर पार्टीशन तो मौजूद है, लेकिन ये जो डिवीजन है वेंट्रिकल के अंदर ये इनकम्प्लीट है, ये पार्शियल है। लेकिन इसमें कुछ एनिमल्स ऐसे हैं जिसके अंदर ये जो पार्टीशन है वो कंप्लीट है। जैसा कि अगर हम क्रोकोडाइल की बात करें तो क्रोकोडाइल के अंदर जो पार्टीशन है वो कंप्लीट है। इसके अलावा इनके अंदर अगर हम क्रेनियल नर्व्स की बात करें तो 12 pairs of cranial nerves are present in reptiles. Ears, each ear consist of three parts. पहला इसके अंदर एक्सटर्नल ईयर है, मिडल ईयर है और इंटरनल ईयर है। जबकि एम्फीबियन की जब हमने बात की थी तो वहां पे दो पार्ट्स थे। इसी तरीके से snakes do not possess ears. इनके अंदर लेटरल लाइन सिस्टम बिल्कुल नहीं होता। हमने ये देखा था कि फिशेस के अंदर लेटरल लाइन सिस्टम मौजूद है, एम्फीबियन के अंदर भी हमने देखा था कि लेटरल लाइन सिस्टम मौजूद हो सकता है, लेकिन जो रेप्टाइल्स हैं इनके अंदर बिल्कुल ये सिस्टम मौजूद नहीं होता। Tortoises feed almost entirely on vegetation, यानी इनके अंदर बहुत सारे एनिमल्स ऐसे हैं जो वेजिटेशन के ऊपर फीड करते हैं रेप्टाइल्स में, और बहुत सारे ऐसे हैं जो कार्निवोरस हैं। Some turtles are flesh eaters, all other reptiles are carnivorous और इंसेक्टिवोरस। इनके अंदर जो टिपिकल क्लोइका प्रेजेंट मौजूद है और इनके अंदर जो मोड ऑफ रिप्रोडक्शन है ये ओविपेरस है, ये एग ले करते हैं। अब अगर हम रेप्टाइल्स की बात करें तो रेप्टाइल्स के अंदर अडेप्टेशन है, क्योंकि एम्फीबियन की हमने बात की थी कि जो एम्फीबियंस है इनका जो एग है, इनके अंदर जो इनका एम्ब्रियो है उसके गिर्द प्रोटेक्शन नहीं होती, उनके अंदर एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन्स मौजूद नहीं होती, जबकि जो रेप्टाइल्स हैं इनके अंदर एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन्स मौजूद होती हैं। अब क्योंकि जो रेप्टाइल्स हैं ये खुश्की पे रहते हैं और खुश्की के ऊपर जो पानी की अवेलेबिलिटी नहीं होती, वहां पे ड्राइनेस के चांसेस ज्यादा होते हैं, इस वजह से इनके जो एग्स हैं उसके अंदर प्रोटेक्टिव स्ट्रक्चर्स का होना जरूरी होता है। इसी वजह से जो रेप्टाइल्स के एग्स हैं इसके बाहर प्रोटेक्टिव कवरिंग्स मौजूद होती हैं। उसके अलावा इनके अंदर जो extra embryonic membrane, amnion, chorion और एलेंटॉइस भी मौजूद हैं। उसके अलावा एम्फीबियन के अंदर हमने देखा था कि एम्फीबियन के अंदर जो फर्टिलाइजेशन थी वो एक्सटर्नल थी, उनके अंदर एक्सटर्नल जेनिटेलिया मौजूद नहीं थे। लेकिन जो रेप्टाइल्स हैं, रेप्टाइल्स क्योंकि खुश्की पे अब रहने लग गए हैं और इनके अंदर एक्सटर्नल जेनिटेलिया मौजूद है और इन एक्सटर्नल जेनिटेलिया को यूज करते हुए इनके अंदर इंटरनल फर्टिलाइजेशन पॉसिबल है। तो ये बेसिक डिफरेंसेस हैं। ये एम्फीबियन और रेप्टाइल्स के अंदर जो डिफरेंसेस हैं ये उनके जो मोड ऑफ लिविंग की वजह से हैं, इनके हैबिटेट की वजह से हैं। तो हमने देखा कि जो रेप्टाइल्स हैं ये मोस्टली खुश्की के ऊपर रहते हैं, इनके अंदर एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन्स मौजूद होती हैं, इनका जो हार्ट है वो फोर चैम्बर्ड है, लेकिन इनका जो वेंट्रिकल है वो पार्शली डिवाइडेड है, कंप्लीट पार्टीशन वहां पे मौजूद नहीं है। सिर्फ क्रोकोडाइल्स ऐसे एनिमल्स हैं जिसके अंदर ये पार्टीशन कंप्लीट है। उसके अलावा इनकी जो स्किन है वो ड्राई होती है, इनके अंदर रेस्पिरेशन के लिए गिल्स मौजूद नहीं होते, बल्कि इनके अंदर जो रेस्पिरेशन का प्रोसेस है वो लंग्स के जरिए होता है।